Hello dears, civil 3D के इस वीडियो में हम डेटा शॉर्टकट्स के बारे में बात करेंगे कि civil 3D में हम डेटा शॉर्टकट किस तरह क्रिएट करते हैं और डेटा शॉर्टकट्स हम क्यों क्रिएट करते हैं। अगर आप किसी ऐसे प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं जहां पे मुख्तलिफ लोग एक टीम की शक्ल में काम कर रहे हैं,
वो बंदे एक ऑफिस में बैठ के डिफरेंट कंप्यूटर यूज़ कर रहे हों, मुख्तलिफ ऑफिस में बैठे हों या मुख्तलिफ शहरों में बैठे हुए हों और वो एक इंटरनल नेटवर्क से कनेक्टेड है, तो उसमें हम एक ही फाइल जो है उसे मुख्तलिफ कंप्यूटर में एक ही वक्त में यूज़ कर सकते हैं। दूसरा इसका फ़ायदा ये है कि जो आपकी मास्टर फाइल है जिससे आपने डेटा शॉर्टकट क्रिएट किए हुए हैं, अगर आपका जो डिज़ाइनर है या आपका जो भी बंदा जिसके पास वो मास्टर फाइल है वो उसमें कोई भी चेंज करेगा तो वो तमाम लोग जो उस फाइल का डेटा शॉर्टकट यूज़ कर रहे होंगे उन सबको एक मैसेज ऑटोमेटिकली वार्निंग मैसेज आएगा कि जो ओरिजिनल फाइल है उसमें कुछ चेंजेस की गई हैं। डेटा शॉर्टकट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हम अपना फोल्डर सेट करते हैं कि हमें अपने डेटा शॉर्टकट को किस फोल्डर में सेव करना है। फोल्डर सेट करने के लिए दो ऑप्शंस हैं आपके पास। पहला ऑप्शन है कि आप टूल स्पेस के प्रोस्पेक्टर टैब में जाएं, ये लास्ट आइकन है आपके पास डेटा शॉर्टकट्स, इसे सेलेक्ट करके राइट क्लिक करें और सेट वर्किंग फोल्डर पे क्लिक करें। ये आपकी फोल्डर डायरेक्टरी आ जाएगी। जहां पे भी आप अपना फोल्डर बनाना चाहें फोल्डर बना के आप ओके कर देंगे, आपका वर्किंग फोल्डर सेट हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन है, अगर आप टूल स्पेस नहीं यूज करना चाहते, आप मैनेज के टैब में जाएंगे और यहां से ये डेटा शॉर्टकट का जो पैनल है इसमें ये आइकन है आपके पास सेट वर्किंग फोल्डर, इस पे क्लिक करेंगे, सेम डायरेक्टरी आपके पास आ जाएगी। जहां पे भी आप अपना फोल्डर बनाना चाहते हैं, मुझे एफ ड्राइव में बनाना है तो मैं एफ ड्राइव पे क्लिक करता हूं, ये एफ ड्राइव के तमाम के तमाम फोल्डर आ जाएंगे। उसके बाद जहां पे भी आपने बनाना है तो मुझे ये फोल्डर ये कैड ट्यूटोरियल के फोल्डर में क्रिएट करना है, तो मैं इसे सेलेक्ट करके यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन है make new folder, make new folder, ये देखें फोल्डर ऐड हो गया है। अब जो भी नेम आप इसको देना चाहें तो मैं इसको डेटा शॉर्टकट का नेम दे देता हूँ। नेम देने के बाद अब अभी देखिए यहाँ पे हमको कोई एक्सटेंशन नजर नहीं आ रही, सिर्फ डेटा शॉर्टकट लिखा हुआ है। अब ये फोल्डर सेलेक्ट करने के बाद मैं ओके कर देता हूँ। देखिए अभी भी यहाँ पे कुछ चेंजेस नहीं हुआ है। अब हमने दूसरा स्टेप करना है, तो दूसरे स्टेप के लिए भी दो ऑप्शन है। मैं इस बार टूल स्पेस यूज कर रहा हूँ। डेटा शॉर्टकट को सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक, पहले हमने सेट वर्किंग फोल्डर किया था, इस बार हमने एक न्यू फोल्डर बनाना है अपने डेटा शॉर्टकट के लिए। तो मैं ये new data shortcut project folder पे क्लिक करता हूँ। इसको क्लिक करके अब ये देखें यहाँ पे वो जो वर्किंग फोल्डर हमने बनाया था डेटा शॉर्टकट्स का, ये देखें एफ आपकी जो ड्राइव नेम है, उसके बाद आपका जो फोल्डर था और जिस फिर जो हमने सब फोल्डर क्रिएट किया था डेटा शॉर्टकट। अब इसी में मैं एक और फोल्डर क्रिएट करता हूं, तो मैं इसे प्रोजेक्ट वन का नाम दे देता हूं। आप जो भी नेम देना चाहें अपनी मर्जी से नेम दे जा सकते हैं, डिस्क्रिप्शन लिखना चाहें लिख सकते हैं। अगर आप अपने डेटा फोल्डर को टेम्पलेट बनाना चाहें तो यहाँ पर यूज प्रोजेक्ट टेम्पलेट भी आप कर सकते हैं। तो मैं प्रोजेक्ट का नेम दे के ओके। अब देखें जैसे ही हमने अपना फोल्डर प्रोजेक्ट का बनाया था, अब ये एक्सटेंशन चेंज हो गया है। अब हमें यहाँ पे शो हो रहा है कि जो डेटा शॉर्टकट हमारे होंगे वो data shortcut, F drive, CAD tutorial, data shortcuts, और अगर मैं इसको थोड़ा सा एक्सपेंड करता हूँ तो फिर हमें अपना प्रोजेक्ट वन नजर आ रहा है। तीसरी चीज जो हमने करनी है, अब जो डेटा शॉर्टकट का फोल्डर है, राइट क्लिक करके set data shortcut project folder, इसको सेलेक्ट करेंगे। ये देखें यहाँ पे हमारा ये प्रोजेक्ट वन ऑलरेडी सेलेक्टेड है। अगर ये सेलेक्टेड ना हो, आपके पास डिफरेंट फोल्डर है, तो आप यहाँ पे जो भी फोल्डर का नाम होगा उसे यहाँ पे लिख सकते हैं। तो मेरे पास एक ही है तो मैं इसको ओके कर देता हूँ। फोल्डर हमारे सेलेक्ट हो चुके हैं। अब हमने इस सरफेस का डेटा शॉर्टकट क्रिएट करना है, क्योंकि हम इस सरफेस को और डिफरेंट जगहों पे यूज करना चाहते हैं। शॉर्टकट क्रिएट करने के लिए भी आपके पास दो मेथड्स हैं। आप टूल स्पेस से भी कर सकते हैं, अपने डेटा शॉर्टकट को सेलेक्ट करें, राइट क्लिक और यहाँ पे है क्रिएट डेटा शॉर्टकट। दूसरा, अगर आप रिबन यूज करना चाहते हैं, मैनेज टैब में ये सबसे पहला ऑप्शन है क्रिएट डेटा शॉर्टकट। तो मैं यहाँ से इसको क्लिक करता हूँ। देखिए आपको मैसेज आ रहा है कि drawing has not been saved, what do you want, save drawing and continue और कैंसिल। तो आपने पहले ड्राइंग को सेव करना है, तो मैं इस ड्राइंग को सेव कर लेता हूँ। जहां पे भी आप सेव करना चाहें। ड्राइंग को हमने सेव कर दिया है। देखें जैसे ही ड्राइंग सेव हुई, हमारा ये जो डेटा क्रिएट डेटा शॉर्टकट का डायलॉग बॉक्स है ये हमारे सामने आ गया है। अब मेरे पास क्योंकि इसमें एक ही सरफेस है तो यहाँ पे मुझे ये शो हो रहा है कि सरफेस, हाँ, तो मुझे ये सरफेस का शॉर्टकट क्रिएट करना है, तो मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ और ओके। अब देखिए अगर मैं इसको ड्रैग डाउन करके, ये सरफेस का ऑप्शन है, जब आप अपने डेटा शॉर्टकट को एक्सपेंड करेंगे तो ये यहाँ पे आपका सरफेस का ऑप्शन आ चुका है। अब अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखें यहाँ पे मुझे सरफेस वन का ऑप्शन मिल रहा है।
अब हम एक नई टेम्पलेट में जाते हैं, या आप किसी दूसरे कंप्यूटर में आपने इस सरफेस को यूज़ करना है, जबकि सेम ही टाइम में आपका जो ओरिजिनेटर है, जो इनिशिएटर है, वो भी अपनी सरफेस को यूज़ कर रहा है। अब देखें मैंने एक न्यू टेम्पलेट खोली है, मुझे सेम सरफेस इस टेम्पलेट में चाहिए क्योंकि मुझे इसके ऊपर एक अलाइनमेंट क्रिएट करनी है। तो मैं सिंपली प्रॉस्पेक्टर में जाके डेटा शॉर्टकट सरफेस को एक्सपेंड करेंगे और ये जो सरफेस जो शॉर्टकट हमने क्रिएट किया था इसे सेलेक्ट करें, राइट क्लिक, क्रिएट रेफरेंस। आप क्रिएट रेफरेंस करेंगे, ये same surface creation dialog box आपके सामने आ जाएगा। आप नेम चेंज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन चेंज कर सकते हैं। देखिए मैं बाकी चीज़ें सेम रहने दे रहा हूँ, मैं सिर्फ इसका स्टाइल चेंज कर देता हूँ। ये 2 मीटर एंड 10 मीटर बैकग्राउंड पे है, मुझे ये 1 मीटर 5 मीटर डिज़ाइन पे चाहिए, बैकग्राउंड में चाहिए, तो मैं इसे 1 मीटर 5 मीटर बैकग्राउंड, ओके और ओके। देखिए मेरी सरफेस क्रिएट हो चुकी है, जी इंटर ई इंटर। ये देखिए सेम सरफेस हमारे पास अवेलेबल है। यहाँ पे जो स्टाइल है वो 1 मीटर 5 मीटर है, जबकि ओरिजिनल ड्राइंग जो है यहाँ पे ये 2 मीटर 10 पे है और इसमें ट्राई एंगल जो है वो भी अब शो हो रही हैं। लेकिन जब हमने रेफरेंस क्रिएट किया, देखें इसमें सिर्फ और सिर्फ हमारे पास कंटूर शो हो रहे हैं। अब दूसरी चीज, अगर इस ड्राइंग में हम कुछ चेंज करना चाहते हैं तो आपको किस तरह पता चलेगा कि इस ड्राइंग ये जो रेफरेंस है ये चेंज हुआ है। तो हम अपनी ओरिजिनल ड्राइंग पे जाते हैं, तो मैं यहां से कुछ लाइनें डिलीट कर देता हूं। सरफेस को सिलेक्ट करके एडिट सरफेस, डिलीट लाइंस। तो मुझे ये पार्ट में लाइनें नहीं चाहिए तो मैं सेलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ। इसी तरह मैं यहाँ पे भी कुछ चेंजेस कर देता हूँ। अब देखें इसमें मैंने दो जगह से लाइनें एक और जगह से कर देते हैं। ये इसमें मैंने कुछ चेंजेस कर दी हैं। अब अगर मैं अपने रेफरेंस पे जाता हूँ तो यहाँ पे मुझे अभी तक कोई वार्निंग मैसेज नहीं आ रहा, जबकि मेरी जो ओरिजिनल फाइल है वो चेंज हो चुकी है। इसके लिए पहले हमें इस फाइल को सेव करना है। तो मैं जैसे ही इसको सेव करता हूँ, फाइल सेव हो गई है। अब अगर मैं अपने रेफरेंस टेम्पलेट में जाता हूँ, देखिए जैसे ही उस पर गया, ये मुझे यहाँ पे मैसेज आ गया है कि data shortcut definition may have been changed. तो मुझे वो चेंजेस यहाँ पे इंप्लीमेंट करने के लिए नया रेफरेंस क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। सिंपली मैं ये सिंक्रोनाइज पे क्लिक करता हूं और मेरी सर जो डेटा रेफरेंस है वो अपडेट होना शुरू हो गया। ये देखिए अपडेट हो चुका है। सेम चेंजेस जो हमने ओरिजिनल फाइल में किए थे यहाँ पे भी इंप्लीमेंट हो चुके हैं।